खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़े और आएब आपको सीधे लेकर चलते हैं 36 गर्ड की राजधानी रायपोर जहां इस पक्त राहूल गांधी क्या कह रहे हैं ज़रा सुनते आदिवासी भाई बेन आए हैं यूगैंडा से हिंदुस्तान के अलग अलग प्रदेशों से बाकी देशों से आए हैं और ये बहुत अच्छा कदम है पहला कदम है मगर बहुत अच्छा कदम है और इसे हमें और तेजी से और मश्बूती से आगे ले जाना है आदिवासियों के सामने देश में बहुत हमस्या है है कि खुशिसे मैं कहता हूं कि 36 गढ़ में आदिवासियों की आवास सरकार में सुनाई दे रही है गेंदू पत्ते की बात हो आपको जमीन वापिस देने की बात हो मैन लिटिशन पर आक्शन लेने की बात हो 36 गर्पी सरकार आपके साथ मिलकर कान कर रही है और चीट मिनिस्टर ने कहा जो पहले यहां हिंसा हुआ करती थी उसमें कमी आई कमी क्यों आई क्योंकि यह सरकार लोगों की आवाज सुनती है और विधान सवा में विधान सवा में सब की आवाज एक व्यक्ति की आवाज नहीं सब की आवाज सुनाई देती है देश की हालत आप जानते हैं बाकी प्रेवेश्टों में क्या हो रहा है आप सब को मालूम है किसानों की समस्या आतम हतिया अर्वेवस्ता की हालत भेरोजगारी यह आप जानते हो दोहराने की ज़रूरत नहीं मगर मैं सिर्फ बात कहना चाहता हूँ बिना सब को लिए हरधन को हरजात को आदिवासी दले पिछ्डों को लेकर लिए बिना हिंदुस्तान की अर्वेवस्ता नहीं चलाई जा सकती है सिर्वाज आप जो करना नाते हो करो मगर जब तक आप इस देश को जोड़ोगे नहीं जब तक इस देश के सब लोगों की आवास विधान सबाओं में लोग सबाओं में नहीं सुनाई देगी तब तक ना बेरोजगारी के बारे में कुछ किया जा सकता है ना अर्वेवस्ता के बारे में किया जा सकता है हमारा कहना है और हर बारे में कहता है अर्वेवस्ता को किसान मजदूर गरीव व्यक्ति चलाते हैं अगर आप पूरा का पूरा पैसा दस-15 लोगों के हमारे कर दोगे नोट बंदी करोगे गलब GST लागो करोगे तो हिंदूस्तान में रोजगार पैदा हो ही नहीं सकता हिंदूस्तान के अधरवस्ता चली नहीं सकता और मुझे काफी खुशी है कि 36 गड़ में चाहे हो आदिवासियों की बात हो किसानों की बात हो युवाओं की बात हो मतों बहनों की बात हो सब को एक साथ लेकर मिलकर इस प्रदेश को आगे ले जा रहे हैं और फरक तका है हिंसा कम होई 36 गड़ की अर्टिवस का बागी प्रदेशों से आदे बढ़ती जा रहे हैं तो पता लगता है कम पता लगता है दो मिनट में पता लग जाता है और तोड़ने से कुछ नहीं बना जा सकता है भाई को भाई से लड़ा कर देश का फाइदा नहीं हो सकता है कभी नहीं होगा और यह जो माउटसव है यह उसी सोच पर बना गया है अलगा मग अलगा लिवासी सब लोगों को यहां जगह मिलेगी सब लोगों को नाचने का मौका मिलेगा गाने का मौका मिलेगा अपनी जो हिस्ट्री है अपना जो कल्चर है उसको दिखाने का मौका मिलेगा और अनेकता में से इसी फेस्टिवल में आपको एकता दिखाई थी आपको दिखेगा कि अनेकता से ही एकता बनती है अलग अलग लोगों को आदिवासियों को उनके कल्चर को देखकर समझ कर उनकी अवाज को सुनकर ही एकता बनती है और यही हमारा लक्ष है कि 36 गड़ में सब लोग मिलकर एक साथ आगे बढ़ें मैं अब सबका दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आपने मुझे यहां बुलाया और इतने प्यार से आपनी मेरी बात कर दो बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैह आप अन्यवाद आप जागे…" झाल झाल